प्रेंका चोप्रा ने सलमान की भारत छोड़कर सबको बड़ा छटका दिया है शुटिंग शुरू करने से सिर्फ दो दिन पहले ही प्रेंका ने इस फिल्म से पला चाड़ दिया जिसकी वज़ा निक जोनस बताई जा रही है वहीं प्रेंका के इस फिल्म को छोड़ने से काफी सारे सवाल खड़े हो गए है कभी कहा जा रहा है कि पीसी ने ये फिल्म निक के साथ शादी करने की वज़ा से छोड़ी है तो कभी कहा जा रहा है कि प्रेंगा ने ये फिल्म दिशा पाटनी और सनमान की वज़ा से छोड़ी है लेकिन अब जो खबरे आ रही है उसे जाननी के बाद फैंस को तगडा छटका लगने वाला है मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो पीसी ने ये फिल्म किसी और वज़ा से नहीं बल की पैसो की वज़ा से छोड़ी है बताया जा रहा है कि भारत के लिए प्रेंगा को 6 करोड 5 लाख रुपे मिल रहे थे लेकिन पीसी इसकी डबल फीस की डिमांड कर रही थी जिसे मेकर्स पूरा नहीं कर पाए जिसकी वज़ा से उन्होंने ये फिल्म छोड़ी है बताया तो ये भी जा रहा है कि पीसी अनप्रोफेशनल नहीं है याद हो तो बता दें कि प्रेंगा के फादर अशोक चोप्रा की देद के कुछ दिनों बाद ही प्रेंगा ने अपनी बाकी फिल्मों की शूटिंग शुरू कर दी थी प्रेंगा हमेशा ही अपने काम को लेकर काफी सीरियस रहती है ऐसे मिफ्दन भारत को छोड़नी के पीछे सिर्फ निक की वज़ा नहीं हो सकती खेर देशी गल ने सलमान की भारत से क्यू पला ज़ाड़ा इस बात का खुलासा तो खुद प्रेंगा ही कर सकती है बैसे आपको क्या लगता है पीछी ने भारत को किस वज़ा से छोड़ा है हमें कमेंट करके जरूर बताएं